Hello Friends, आप सभी का स्वागत है Ayanshika Happy Garden में। मेरे पास कुछ तारपीन के तेल के बोतल पड़े हुए थे तो मैंने सोचा कि कुछ इसी से diy किया जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं तारपीन के तेल के बोतल को ले ली हूँ और इसके बाद फ्रेंड्स हम बोतल के नीचे वाले हिस्से पे जाएंगे और फिर इसके बाद हम मार्कर से बोतल के नीचे वाले हिस्से पे फ्लावर की तरह ड्रॉ करेंगे। इस तरह से हमें पूरे बोतल के ऊपर फ्लावर को ड्रॉ कर लेना है और इसके बाद हम नाइफ़ लेंगे और फिर हम इस नाइफ़ से बोतल को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा फ्लावर कट हो गया है और इसके बाद हम इसे वाइट कलर से कलर कर लेंगे। वाइट कलर से हमें पूरे फ्लावर को कलर कर लेना है और फिर इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये ड्राई हो जाएगा इसके बाद हम फ्लावर को कलर करेंगे। आप चाहे तो किसी और कलर से भी इसे कलर कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्काई ब्लू कलर से फ्लावर को कलर कर रही हूँ। इस तरह से फ्रेंड्स मैंने कई सारे फ्लावर को तैयार कर लिया है। इसके बाद हम फ्लावर के सेंटर में जाएंगे और उसके बाद इसमें हम होल करेंगे और उसके बाद हमें तार चाहिए। मैं यहाँ पर इस तरह का तार यूज कर रही हूँ। फिर हम इस तार को फ्लावर के होल में इस तरह से डाल देंगे और इसके बाद फ्रेंड्स हम ग्रीन कलर लेंगे और फिर इस ग्रीन कलर से हम तार को कलर करेंगे। इस तरह से हम बाकी तार को भी ग्रीन कलर से कलर कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम फ्लावर के सेंटर में वाइट कलर से शेडिंग करेंगे। इस तरह से हम बाकी फ्लावर में भी शेडिंग कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा फ्लावर स्टिक बनकर तैयार हो गया है, जो मैंने Bekar Bottle से बना लिया है। आप भी चाहे तो इस तरह से बना सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye friends.